तो गाइस अगर आपके गाड़ी पे HSRP नहीं है तो यकीन मानो ये बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम है, क्योंकि अगर आप पकड़े जाते हो ना तो बहुत ही मोटा चालान है, ऑलमोस्ट 5000 से 10000 के बीच में। अब ये डिपेंड करेगा कि भैया आपने कैसा वॉल्यूशन किया है, और ये गवर्नमेंट की तरफ से mandatory हो गया है। और मुझे समझ नहीं आता है कि 100-200 बचाने के चक्कर में भाई आप क्यों जाते हो बाहर से लगवाने के लिए। मतलब इतना ज्यादा फर्क नहीं है, मैं सच बता रहा हूं आपको। मैंने खुद इस स्टोरी के लिए मैं गया था बाहर, पता वता करके आया सब कुछ, कितना फर्क पड़ता है, दो सौ रुपए यार, मतलब सच में। खैर अब वो दो सौ रुपये क्यों देना है, क्योंकि वहां देने के लिए आपको जाना पड़ेगा, पेट्रोल लगेगा, आपका टाइम बर्बाद होगा, तो ये सब करना क्यों है। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप घर बैठे ही, मतलब बिना घर से निकले, इनफैक्ट एक बंदा आएगा जो आपके गाड़ी पे HSRP लगा के जाएगा, कैसे करना है सब बताने वाला हूं। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। मैं हूं इमाम और आप देख रहे हो fiiber बाय India Today. तो सबसे पहले क्या करना है, आपको अपना ब्राउजर ओपन करना है और यहां पे आपको टाइप करना है book HSRP number plate, बस ये आपको सर्च कर देना है। अब यहां पे बुक HSRP का ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगा, इसको ही ओपन करना है। और आपसे नम्र निवेदन है भाई कि कोई भी स्पॉन्सर्ड वाला होता है ना, जो लिखा हुआ होता है या जो ऑफिशियल नहीं है उसको नहीं ओपन करना है, वरना फिर यार फालतू के आपको एक्स्ट्रा पैसे देने पड़ेंगे, वो अपना कमीशन ऐड करेंगे, तो वहां पे नहीं पड़ना है। बाकी आपकी सहूलियत के लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया है, जिससे आप सीधे लैंडिंग पेज पे पहुंच जाओगे। अब यहां पांच ऑप्शन दिख रहे होंगे, तो ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है आपको, बस high security registration plate with colour sticker वाला जो ऑप्शन है ना उसको सेलेक्ट करना है हमें यहाँ पे। अब यहाँ पे हमें vehicle इंफॉर्मेशन को फिल कर देना है, जैसे कि state registration, chassis number, engine number, ये सब फिल करने के बाद कैप्चा कोड जो भी है वो यहाँ पे एंटर कर देना है। उसके बाद क्लिक करके आगे बढ़ जाना है। उसके बाद हमारे सामने vehicle की पूरी इंफॉर्मेशन आ जाएगी और एक बार अच्छे से इसको टैली कर लेना। उसके बाद vehicle कैटेगरी भी देख लेना, आपका जो भी होता है वो यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है अपने को। अब कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन में जो भी नाम आपके आरसी पे है वही यहाँ पे आपको एंटर करना है। मैं फिर से रिपीट कर दे रहा हूं, जो नाम आपके आरसी पे है वही यहाँ पे आपको एंटर करना है। ज्यादा फालतू का खरखर बनने की जरूरत नहीं है यहाँ पे आपको, ठीक है। ये नहीं कि नाम में सिंगल ए है तो डबल ए लगा दे रहे हो भाई, वो सब नहीं करना है आपको, ठीक है। उसके बाद ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर और एड्रेस यहाँ पे फिल कर देना है। अब बहुत सारे लोगों का एक सवाल रहता है HSRP को लेके कि मैं कहीं और रहता हूं और जो मेरे आरसी पे एड्रेस है वो कहीं और का है। तो यहां पे मैं आपको बता दूं बॉस कि आप जिस भी जगह हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि आपने एड्रेस कौन सा दिया हुआ है आरसी पे या फिर कौन सा एड्रेस आपका उस पर चढ़ा हुआ है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। आप जिस जगह रह रहे हो वो एड्रेस आप यहाँ पे एंटर कर सकते हो और बंदा जो आएगा वो यहीं पे आपके नंबर प्लेट और मैं बोलूँ कि जो डिलीवर होगा HSRP वो भी यहीं पे डिलीवर होने वाला है। तो यहाँ पे कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। बस एक चीज जो आपको ध्यान रखना है वो ये है कि स्टेट चेंज नहीं होना चाहिए, बाकी सिटी में आप कहीं भी हो काम बन जाएगा आपका। इसके बाद ना एक ओटीपी भेजा जाएगा आपके नंबर पे, जो कि यहाँ पे आपको एंटर कर देना है। अब तो ये सर्विस फ्री तो है नहीं भाई, तो यहाँ पे आपको कुछ पैसे तो खर्च करना पड़ेगा ना, तो खैर वो मैं आगे बात करूंगा इसके बारे में। मेरे हिसाब से आप लोग को होम डिलीवरी वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना चाहिए, क्योंकि यार उससे ना आप पैसा बचा लोगे और साथ ही साथ यार कौन मगजमारी करेगा, डीलरशिप पे जाओ, ये कराओ करो, जरूरत नहीं है भाई। मतलब घर बैठे से आपको सुविधा मिल रही है, एक दो सौ रुपये ऊपर खर्च करें तो क्या बुरा है। अब हमें यहाँ पे पिन कोड एंटर करना है, उसके बाद चेक अवेलेबिलिटी कर देना है। अब यहाँ पे हमें कंप्लीट एड्रेस फिल करना है, जो कि मैंने आपको बताया था कि जिस भी एड्रेस पे आप चाहते हो यहाँ पे एंटर कर देना, कोई दिक्कत नहीं है, आपके जो काम है वो बन जाएगा। और अगर लैंडमार्क भी आप ऐड करना चाहते हो तो वो भी आप कर देना, ईजी रहता है बेसिकली। फिर नेक्स्ट कर देना है यहाँ पे हमें।
अब डेट एंड टाइम सेलेक्ट करना है जो भी अवेलेबल है, उसके बाद कंफर्म एंड प्रोसीड कर देना है। अब यहाँ बुकिंग समरी आपके सामने आ जाएगा, एक बार अच्छे से चेक कर लेना, उसके बाद ही कंफर्म एंड प्रोसीड करना है यहाँ से। तो यहाँ पे वेरीफाई डिटेल्स एंड पे का ऑप्शन आ चुका है। तो गाइस जैसे कि आपको दिख रहा होगा यहाँ पे इंफॉर्मेशन आ गई है, भावेश की गाड़ी पे हम लोग बना रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए एक हज़ार तिहत्तर रुपये लग रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। अब बेसिकली हमें क्या करना है कि यहाँ पे same as previous mobile number कर देंगे तो यहाँ पे भावेश का जो नंबर है वो आ जाएगा, हालांकि मैंने ब्लर कर दिया है। बट अब यहाँ पे देखो आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा इंक्लूड HSRP का, तो इसको ना आप बस टिक कर देना यार, क्योंकि ना ये ज़रूरी भी है। तो कुल मिला के तेरह सौ चालीस रुपये लगने वाले हैं यहाँ पे हमारे ऑलमोस्ट। तो मेरे हिसाब से आपको फ्रेम भी यार दो सौ रुपये का मिल रहा है तो वो भी आपको ले लेना चाहिए, क्योंकि जो आपका number plate ना उसको बचाएगा। और क्वालिटी भी इसका सच में मैंने अपनी गाड़ी में लगा हुआ है। इनफैक्ट सौरभ ने, मनमीत ने, सारे सर ने और फिर अमन ने, सबने अपनी गाड़ी में लगाया है, आपको भी लगाना चाहिए। दो सौ रुपये कुछ भी नहीं है, मतलब ऐसा नहीं है कुछ भी नहीं है, लेकिन प्रोडक्शन के लिए अच्छा है वो, मतलब क्वालिटी अच्छा रहता है। जो बाहर से लेने जाते हैं उससे तो इनफैक्ट बेटर ही रहता है यहाँ पे। और शायद नीचे ना आपको फास्टैग का भी ऑप्शन मिल रहा है सिलेक्ट करने का, जिसमें सौ रुपये आपको देना पड़ेगा। खैर हम वहाँ पे नहीं जाते हैं, हमें फास्टैग नहीं चाहिए, हमारी गाड़ी में फास्टैग है। हम यहाँ पे एग्री करेंगे और यहाँ से अपन इसको प्रोसीड कर देंगे। तो गाइस जैसा कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे UPI, cards, net banking, EMI, wallet के ऑप्शंस हैं। तो जो भी आपका बनता है यार वो सिलेक्ट करके पेमेंट कर देना और गाइस आपका HSRP आ जाएगा। तो अगर आपके स्टेट में होम डिलीवरी का ऑप्शन नहीं दिखा रहा है तो परेशान होने की जरूरत नहीं है, आप भी HSRP लगा सकते हो। बस यहाँ पे थोड़ा सा प्रोसेस अलग हो जाता है। अगर आप चाहते हो कि मैं उस पर वीडियो बनाऊं, कमेंट्स में लिख देना, भाई बना देगा। बाकी अभी भी कोई सवाल है, कुछ चीजें रह गई हैं जो आप चाहते हो मैं कवर करूं या मैं आपकी हेल्प करूं, तो गाइस कमेंट्स में लिख देना, ठीक है। चलो मिलते हैं अगले वीडियो में, और हाँ जाते चैनल को लाइक फॉलो शेयर करना मत भूलना।